हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे और मस्त होंगे। तो स्वागत है आपका आपके अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल Science study पे। तो आज हम लोग फिर से एक नए टॉपिक के साथ अपने इस चैनल पे उपस्थित हैं। ये टॉपिक जो है कक्षा बारह के लिए जो है बड़ा ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये जो टॉपिक आज मैंने लिया हुआ है ये बायोलॉजी से संबंधित है, क्योंकि बायोलॉजी में जो है ये क्वेश्चन जो है हर वर्ष जो है किसी न किसी सेट में ज़रूर पूछता है कि DNA और RNA में क्या अंतर होता है। ये अति लघु उत्तरी, लघु उत्तरी या विस्तृत में भी ये क्वेश्चन पूछ सकता है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि DNA और RNA में क्या अंतर होता है। उससे पहले जो है हम लोग कुछ DNA और RNA के बारे में बेसिक जानकारियाँ जान लेते हैं कि DNA क्या होता है और RNA क्या होता है। तो हम लोग को पता है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले जो भी जीव जंतु होते हैं उनमें जो है DNA एक आनुवंशिक पदार्थ की तरह कार्य करता है। मतलब यह जो DNA होता है ये एक आनुवंशिक पदार्थ होता है जो कि किसी भी जीव के कैरेक्टर को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जो है स्थानांतरित कराने में मदद करता है। अगर वहीं पे बात करें RNA की, तो RNA भी एक प्रकार का कह सकते हैं कि आनुवंशिक पदार्थ ही होता है, लेकिन यह जो है कुछ विषाणुओं के अंदर ही आनुवंशिक पदार्थ की तरह कार्य करता है और जो है नीलहरित शैवाल में भी हम लोग कह सकते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं कि DNA और RNA में क्या अंतर होता है। तो हम लोग देखते हैं, मैंने यहाँ पे जो है DNA और RNA में अंतर को यहाँ पे जो है डिफाइन किया हुआ है कि DNA क्या होता है और RNA क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग अगर DNA की बात करें तो DNA का जो है पूरा नाम होता है डीऑक्सी राइबोज, डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक अम्ल। यहाँ से डी से डीऑक्सी, यहाँ पे एन से न्यूक्लिक, ए से एसिड होगा। मतलब कि हम लोग का DNA का पूरा नाम होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। अगर वहीं पे RNA की बात करें तो यहाँ पे इसका पूरा नाम होगा राइबोज न्यूक्लिक अम्ल। आर से राइबोज, एन से न्यूक्लिक, ए से एसिड होता है, ठीक है। तो अगर दूसरे अंतर की अगर बात करें तो दूसरा अंतर ये कहता है कि यह जीवों में प्रमुख रूप से आनुवंशिक पदार्थ। अभी मैंने आप लोग को बताया कि जो हम लोग का DNA होता है ये जीवों में जो है प्रमुख रूप से जो है आनुवंशिक पदार्थ की तरह क्या होता है, कार्य करता है, ठीक है। अगर वहीं RNA की बात करें तो यह कुछ विषाणुओं, ठीक है, मतलब कि कुछ विषाणुओं में जो है, कुछ विषाणुओं को छोड़कर यह आनुवंशिक पदार्थ के रूप में कार्य नहीं करता। मतलब इसके कहने का ये है कि जो RNA होता है ये कुछ विषाणुओं में ही केवल आनुवंशिक पदार्थ की तरह कार्य करता है। इसके बाद तीसरे अगर नंबर की बात करें तो हम कह सकते हैं इनका जो अणुभार होता है, मतलब DNA का जो अणुभार होता है वो ज़्यादा होता है, और वहीं अगर RNA का अणुभार की अगर बात करें तो ये हमारा क्या होता है, अपेक्षाकृत थोड़ा सा DNA से क्या होता है, कम होता है, ठीक है। वहीं अगर चौथा पॉइंट अगर हम बात करें DNA के बारे में तो यह केंद्रक तथा कुछ कोशिकाओं में पाया जाता है। वहीं अगर RNA की बात करेंगे तो यह जो है कोशिका द्रव में पाया जाता है, ठीक है। और DNA हमारा कहाँ पाया जाता है, केंद्रक में या कुछ कोशिकाओं में यह पाया जाता है, ठीक है। अगर पांचवें नंबर की अगर बात करें DNA में तो ये हमारा जो होता है DNA, DNA जो होता है मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक केंद्रकीय और एक अकेंद्रकीय। मतलब कि अगर केंद्रक में पाया जाता है तो उसको केंद्रकीय, और केंद्रक में अगर नहीं पाया जाता उसको हम लोग अकेंद्रकीय कह सकते हैं, ठीक है। वहीं अगर RNA की बात करें तो RNA जो होता है मुख्यतः जो है तीन टाइप का होता है, एमआरएनए, टीआरएनए और आरआरएनए। यहाँ पे एमआरएनए का मतलब होता है मैसेंजर RNA, जिसको हम लोग हिंदी में संदेशवाहक RNA कहते हैं। वहीं पे अगर टीआरएनए की बात करें तो टी फॉर ट्रांसफर मतलब स्थानांतरण RNA. वहीं आरआरएनए की बात करें तो ये हमारा होता है राइबोसोमल RNA, ठीक है, जो कि प्रोटीन के संश्लेषण में मदद करता है, ठीक है। अब अगर पांचवें नंबर, छठे नंबर की बात करें अगर DNA में, तो हम कह सकते हैं इसमें जो है एडिनिन, थायमिन, ग्वानिन तथा साइटोसिन, ठीक है, ये चार नाम जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग जो है बहुत अच्छे से जो है नाम को याद रखेंगे कि DNA में जो है चार प्रकार के क्षारक पाए जाते हैं, जो कि एडिनिन, थायमिन, ग्वानिन और साइटोसिन होता है। अगर वही बात करें RNA की बात करें तो यहाँ पे जो है बस केवल जो हमारा थायमिन होता है, इस थायमिन के जगह पे क्या हो जाता है, यूरासिल हो जाता है, ठीक है। और बाकी के जो हम लोग के तीन होते हैं, जैसे ग्वानिन हो गया, एडिनिन हो गया, साइटोसिन हो गया, वो तीनों जो है RNA में भी पाया जाता है। केवल थायमिन के जगह पे हमारा क्या हो जाता है, यूरासिल हो जाता है, ठीक है। अगर वहीं पे अगर सातवें नंबर की बात करें तो DNA यह समस्त जैविक गतिविधियों पर नियंत्रण रखता है, मतलब कि जीवों के शरीर में जो भी कह सकते हैं जैविक गतिविधियां होती हैं उनको ये क्या करता है, नियंत्रित करता है, ठीक है। अगर वहीं RNA की बात करें तो RNA जो होता है वो DNA के नियंत्रण में कार्य करता है, मतलब कि RNA जो है अपना कार्य जो है DNA की देखरेख में ही करता है, ठीक है। अगर अब वहीं आठवें नंबर की अगर बात करें तो DNA में डीऑक्सीराइबोज शर्करा, ये भी आपको नाम याद रखना है कि DNA में जो है डीऑक्सीराइबोज शर्करा पाई जाती है और वहीं पे RNA में जो होता है राइबोज शर्करा पाई जाती है, ठीक है। तो ये तो था इनका कह सकते हैं अंतर कि DNA और RNA में क्या अंतर होता है, जो कि हर वर्ष जो है किसी न किसी सेट में जरूर पूछता है, तो इसको आप लोग बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा और बहुत ही इजी लैंग्वेज में मैंने यहाँ पे इसको डिफाइन किया हुआ है, तो इसको आप लोग बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा और वीडियो को जो है लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा और ऐसे ही छोटे-छोटे जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक को देखने के लिए अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल पे आते रहिएगा।